Hello students, good morning, welcome to my youtube channel the educationist और मैं हूं आपका host and dost and your chemistry teacher arshad inam और स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो पिछली वीडियो में आपने देखा कि कैसे केमिकल रिएक्शन प्रोसीड होती है और हमने कुछ एग्जांपल देखे थे। आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कुछ characteristic of the chemical equation. आप जानते हैं कि चैप्टर हमारा चला हुआ था chapter number one chemical reaction and equation. चलिए शुरू करते हैं विदाउट वेस्टिंग द टाइम। तो केमिकल रिएक्शन के बारे में हम देख रहे हैं, तो हमें आज पढ़ना है characteristic of a chemical reaction. जब भी कोई केमिकल रिएक्शन होती है तो उसमें बेटा कुछ चेंजेस होते हैं जो इजीली ऑब्जर्व किए जा सकते हैं जब रिएक्शन होती है, तो इन्हीं को हम क्या कहते हैं, characteristic of the equation chemical reaction कहते हैं। फॉर एग्जांपल नंबर वन हम बात करते हैं फॉर्मेशन ऑफ ए प्रेसिपिटेट। तो ये पहला कैरेक्टरिस्टिक है। कुछ रिएक्शंस जब एकम्पेनाइड होती हैं तो वहाँ पर फॉर्मेशन होता है पीपीटी का, इसको पीपीटी कहते हैं ऐसे हम, या इसको प्रेसिपिटेट कहेंगे। जब हम दो सब्सटेंसेस को, दो सॉल्यूशंस को हम मिक्स करते हैं तो सॉलिड आपका वहाँ पे सब्सटेंस बनता है जिसको हम प्रेसिपिटेट कहेंगे। फॉर एग्जांपल हमने पिछली वीडियो में एक रिएक्शन देखी थी, जब कलरलेस लेड नाइट्रेट और कलरलेस पोटेशियम आयोडाइड को मिक्स करते हैं तो सॉल्यूशन का कलर येलो हो जाता है because of the formation of precipitate of yellow lead iodide. ठीक है, या इसके अलावा सिल्वर नाइट्रेट आप ले लीजिए, यहाँ पे डायग्राम भी दिया हुआ है। सिल्वर नाइट्रेट आप लेंगे, आपका कलरलेस होता है, और आपका सोडियम क्लोराइड लेंगे, ये भी कलरलेस होता है। जब हम इसको मिक्स करते हैं तो वहाँ पर वाइट कलर का ए जी सी एल बनता है। तो ये भी एक दूसरा एग्जाम्पल है। तो ये जो कलर्ड सब्सटेंस बनते हैं वो आपके प्रेसिपिटेट कहलाते हैं। दरअसल ये सॉलिड फॉर्म में होते हैं। ठीक है, दूसरा हम कैरेक्टरिस्टिक देखेंगे evolution of a gas. Some chemical reactions are accompanied by the evolution of a gas. जब रिएक्शन होती है तो वहाँ पर कुछ ना कुछ गैस निकलती है। फॉर एग्जांपल जब हम जिंक और डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड लेते हैं तो वहाँ पर हाइड्रोजन गैस निकलती है। ऐसे मैंने ये आपको रिएक्शन पिछली वीडियो में भी बताई थी। तो यहाँ पर जिंक सल्फेट बन जाएगा और यहाँ पर आपका हाइड्रोजन बन जाएगा। तो अपवर्ड एरो में हम इसको दिखाते हैं। जब भी किसी रिएक्शन के अंदर डाउनवर्ड एरो होती है तो उसका मतलब होता है कि वो पीपीटी है, और जब अपवर्ड एरो होती है तो उसका मतलब होता है कि वो एक गैस है। इसी तरह से हम देखते हैं कैल्शियम कार्बोनेट को गर्म करते हैं तो वहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है। तो जनरली गैस निकलना भी एक कैरेक्टरिस्टिक है। ठीक है, उसके बाद नंबर थर्ड कैरेक्टरिस्टिक हम देखेंगे चेंज इन कलर। तो जब कोई रिएक्शन प्रोसीड होती है तो वहाँ पर कई बार कलर भी चेंज हो जाता है। जैसे अभी हमने पिछली वीडियो में देखा, आपका सिल्वर सिल्वर क्लोराइड बना वाइट कलर में और लेड आयोडाइड का येलो पीपीटी बना, तो वहाँ पर भी चेंज कलर हो रहा है। इसी तरह से आपके आयरन जो है वो एक ग्रेइश ब्लैक कलर की मेटल होती है, लेकिन जब वो रस्टेड हो जाती है, जब उस पर जंग लग जाता है तो बेटा वो रेड ब्राउन, वो जो ब्राउन कलर का रस्ट होता है वो निकलता है। तो जनरली किसी भी क्वेश्चन के अंदर आपका कलर भी चेंज हो सकता है। उसके बाद नंबर फोर है आपका चेंज इन स्टेट। तो ये तो ऑब्वियसली ऐसे भी जानते हैं, जब हम किसी चीज़ को जलाते हैं तो वो सॉलिड स्टेट से या लिक्विड स्टेट से गैस स्टेट में कन्वर्ट हो जाती है। या बहुत सारी ऐसी क्वेश्चंस हैं जिनके अंदर हम स्टेट चेंज दे सकते हैं, जैसे सॉलिड वैक्स सॉलिड होता है लेकिन जब वो जलता है तो वाटर वेपर और कार्बन डाइऑक्साइड निकलते हैं जो कि गैसियस होती हैं। इसी तरह से पेट्रोल लिक्विड होता है, ये भी वाटर वेपर और कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट होता है। तो ये आपकी चेंज इन स्टेट नंबर फोर है। और उसके बाद है सबसे इंपॉर्टेंट चेंज इन टेम्परेचर। जब रिएक्शन होते हैं या तो उनको हीट देनी पड़ती है या फिर वहाँ से हीट निकलती है। तो some chemical reactions are accompanied by change in temperature और राइज और फॉल इन टेम्परेचर, यानी कि तो टेम्परेचर बढ़ेगा या घटेगा। अब इसको हमने दो पार्ट में डिवाइड किया है। The reaction which are accompanied by rise in temperature are those in which heat is evolved, such reactions are called exothermic. यानी कि जिन रिएक्शंस के हो जाने के बाद हीट बाहर निकलती है तो वो एक्सोथर्मिक रिएक्शंस कहलाती हैं। फॉर एग्जांपल, जब आप जिंक पीसेस को सल्फ्यूरिक एसिड में डालते हैं, जैसा कि हमने पहले ये एग्जांपल डिस्कस भी किया है, तो आप अगर बीकर को टच करके देखेंगे तो बीकर थोड़ा सा गर्म आपको लगेगा, तो इसका मतलब सॉल्यूशंस में से हीट बाहर निकल रही है। तो ये एक एग्जांपल है एक्सोथर्मिक रिएक्शन का। या वाटर के अंदर आप कोई लाइम डालिए तो क्लास स्लैक्ड लाइम बनता है वहाँ, तो भी बीकर आपका हॉट हो जाता है। तो ये कैटेगरी आपकी एक्सोथर्मिक कहलाती है। दूसरी कैटेगरी आपकी यहाँ पर है endothermic reaction. Reactions which are accompanied by fall in temperature are those in which heat is absorbed, such reactions are called endothermic reaction. जैसे हम खाना बनाते हैं उसमें भी chemical reaction होती है, लेकिन खाना बनाने के लिए हमें उसको गर्म करना पड़ता है, बिना गर्म किए हम खाना नहीं बना सकते। तो ये एक तरह का एंडोथर्मिक प्रोसेस है। ये तो हमारे डेली लाइफ से रिलेटेड एग्जांपल है। लेकिन अगर हम chemistry में देखें तो जब बेरियम हाइड्रोक्साइड और अमोनियम क्लोराइड को मिक्स करते हैं तो कुछ भी नहीं होता, बस आपस में वो मिक्स हो जाते हैं। लेकिन जब हम उसको गर्म करते हैं, ठीक है, तो वहाँ पर chemical reaction होती है और बेरियम क्लोराइड का वाइट पीपीटी बनता है और अमोनियम हाइड्रोक्साइड बनता है। तो आप देखेंगे कि जब आप उसको टच करके देखेंगे तो आप देखेंगे कि बीकर थोड़ा ठंडा हो गया, यानी कि उसका टेम्परेचर थोड़ा सा डाउन हो गया। तो जिनमें हीट एब्जॉर्ब होती है वो प्रोसेस आपके क्या कहलाते हैं, एंडोथर्मिक रिएक्शंस कहलाते हैं। आपको उम्मीद है बात समझ में आ रही होगी। ये सब जो प्रोसेस दिया हुआ है यहाँ पर, इसको आप छोड़ दीजिए, हम डायरेक्ट अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ चलते हैं। आप और वीडियो अगर मेरे आपको पसंद आ रहा हो तो उसको वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है। क्योंकि मेरे चैनल पर एक अलग से सेपरेट टेंथ क्लास के लिए प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ पर आपको और भी बहुत सारी class 10th की chemistry की वीडियोस मिल जाएंगी। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
अब हमारा टॉपिक है नेक्स्ट केमिकल इक्वेशन। तो बेटा हमने देखा प्रीवियस वीडियो में chemical reactions क्या होती हैं, केमिकल चेंज जहाँ होता है, मतलब केमिकल चेंज के लिए रिस्पॉन्सिबल chemical reactions होती है। तो केमिकल रिएक्शन आपकी किसी भी तरह की हो सकती है। अगर हमने उनमें रिएक्टेंट और प्रोडक्ट की जगह नेम यूज़ किए हैं तो वो आपकी एक वर्ड इक्वेशन हो जाएगी। और अगर हम उस रिएक्शन की नेम की जगह वहाँ पर बेटा अगर हम सिंबल्स एंड फॉर्मूले यूज़ करें तो आपकी वो एक केमिकल इक्वेशन कहलाएगी। तो यही एक डिफरेंस होता है, अगर सिंबल्स वहाँ पर यूज़ किए गए हैं तो केमिकल इक्वेशन है, और अगर वहाँ पर नेम यूज़ किए गए हैं तो वो केमिकल रिएक्शन भी आप उसको कह सकते हैं या वर्ड इक्वेशन भी आप कह सकते हैं। तो बेसिकली हम अब डिफाइन करेंगे the short handed method of representing a chemical reaction in terms of symbols and formulae. याद रखिएगा, symbols and formulae of different reactant and product is called chemical equation. तो उम्मीद है आपको बात समझ में आई होगी। अब केमिकल रिएक्शन इक्वेशन क्या होती है, जैसे मैं यहाँ पर लिख देता हूँ zinc plus H two S O four arrow zinc sulphate plus hydrogen gas. ठीक है, तो बेसिकली केमिकल इक्वेशन होती तो केमिकल रिएक्शन ही है, बस वहाँ पे वर्ड्स का और सिंबल्स का डिफरेंस आ जाता है। आपके रिएक्टेंट एक है या एक से ज़्यादा है तो हम उसको सेपरेट करते हैं प्लस साइन से, इनको हम रिएक्टेंट कहेंगे। और राइट हैंड साइड पर आपके प्रोडक्ट होते हैं, अगर एक है तो एक है, अगर ज़्यादा है तो हम उसको प्लस से सेपरेट करेंगे जैसे रिएक्टेंट में करते हैं। तो ये आपके प्रोडक्ट हो गए। और रिएक्टेंट और प्रोडक्ट्स के बीच में एक एरो होता है जो सेपरेट करता है, यानी कि जो केमिकल रिएक्शन को एक्सप्रेस करता है। अब केमिकल इक्वेशन की बात करें तो केमिकल इक्वेशन को भी यहाँ पर उसने दो पार्ट में डिवाइड किया है, balance chemical equation and unbalance chemical equation. यहाँ पर दो एग्जाम्पल दिए हुए हैं, zinc plus H two S O four arrow zinc sulphate plus H two. अब कोई रिएक्शन बैलेंस है या नहीं है हमें कैसे पता लगेगा, तो इसके लिए सबसे आसान सा तरीका है रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स के जो डिफरेंट एटम्स हैं उनको आप काउंट कर लीजिए। अगर दोनों साइड में सेम एटम बिल्कुल इक्वल हैं तो वो बैलेंस है, और अनईक्वल होंगे तो अनबैलेंस है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर इक्वेशन फर्स्ट में उसने कहा है, यहाँ पर एक टेबल, टेबल उसने बनाई है, बहुत अच्छे से ध्यान से देखिए। एलिमेंट लिखे हैं भाई, इस इक्वेशन के अंदर जिंक है, यहाँ पे हमने मेंशन कर दिया, हाइड्रोजन है मेंशन कर दिया, सल्फर है मेंशन कर दिया, ऑक्सीजन है यहाँ पर मेंशन कर दिया। अब number of atom in L H S और number of atom in R H S, तो हमने जिंक देखा यहाँ पर एक है, यहाँ पर भी एक है, तो हमने दोनों जगह एक एक मेंशन कर दिया। ठीक है, उसके बाद हाइड्रोजन देखते हैं तो बेटा यहाँ पर हाइड्रोजन दो है, यहाँ पर भी है, तो हमने दो दो मेंशन कर दिया, ये भी ठीक है। बात करें सल्फर की, सल्फर रिएक्टेंट में भी एक है, प्रोडक्ट में भी एक है, आप देख सकते हैं। हाई ऑक्सीजन की बात करें तो इधर भी ऑक्सीजन चार है और इधर भी ऑक्सीजन चार है, तो दोनों तरफ जो नंबर ऑफ एटम्स हैं बेटा वो बिल्कुल इक्वल हैं, तो हम कह सकते हैं this is a balance chemical equation. और बैलेंस केमिकल इक्वेशन को उसने यहाँ डिफाइन भी किया है। Such an equation in which the number of atoms of each element on the two sides of the equations are called a balanced chemical equation. तो आप देख सकते हैं जब रिएक्टेंट और प्रोडक्ट्स में नंबर ऑफ एटम बिल्कुल सेम हो तो उसको बैलेंस केमिकल इक्वेशन कहेंगे। अब दूसरा एग्जांपल लेते हैं। यहाँ पर बिना हम टेबल के ही इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखिए बेटा, पिट पोटेशियम इधर एल एच एस पे एक है, आर एच एस में भी एक है, ठीक है। क्लोरीन और एल एच एस एक है और यहाँ पर भी एक है, ये भी बैलेंस है। लेकिन ऑक्सीजन इधर तीन है और इधर दो है, तो ये बैलेंस इक्वेशन नहीं हुई। दोनों तरफ ऑक्सीजन के जो नंबर ऑफ एटम्स हैं वो डिफरेंट डिफरेंट हैं, तो इसलिए ये एक एग्जाम्पल है अनबैलेंस या अन स्केलेटन इक्वेशन का। तो इसको स्केलेटन इक्वेशन भी कहते हैं, इसको डिफाइन भी किया है इसने यहाँ। तो such an equation in which the number of atoms of different element is not equal on the both sides of the equation is called unbalance और स्केलेटन इक्वेशन। ठीक है, अब कोई रिएक्शन हमारे पास ऑलरेडी बैलेंस है, उसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर कोई अनबैलेंस इक्वेशन है तो हम उसको कैसे बैलेंस करते हैं ये हम अब सीखने वाले हैं। आपका हमारा नेक्स्ट टॉपिक है balancing of a chemical equation. हम इसको देखेंगे, ध्यान से देखिएगा बेटा। हमें क्या करना है, बस जो अनइक्वल नंबर ऑफ एटम्स हैं हमें दोनों साइड इक्वल कर देने हैं, वो हमारी इक्वेशन बैलेंस हो जाएगी। यहाँ पर ये डिफाइन भी किया है, यानी कि to make the number of atoms of reactant and products equal on both sides is called balancing of a chemical equation. इसमें कुछ स्टेप्स होते हैं, हम उन स्टेप्स को फॉलो करते हैं। सबसे पहले तो हम वर्ड इक्वेशन लिखते हैं, जो भी इक्वेशन दी हुई है, उसके बाद फिर हम उसकी स्केलेटन इक्वेशन लिखते हैं। उसके बाद हम क्या करते हैं, जो बॉक्सेस फॉर्मूलेज होते हैं उनको बॉक्सेस में बंद करते हैं और फिर लिस्ट बनाते हैं number of atoms on L H S reactant और आर एच एस प्रोडक्ट्स। उसके बाद हम बिगेस्ट फार्मूला सेलेक्ट करते हैं और नंबर ऑफ एटम्स को बैलेंस करना शुरू करते हैं। ठीक है, धीरे धीरे हम सभी को बैलेंस करते हैं और आखिर में जब हमें लगे कि बैलेंस हो गई तो हम करेक्टनेस चेक करते हैं। बैलेंस इक्वेशन की एक और टेबल बनाते हैं रिएक्टेंट और प्रोडक्ट की, L H S R H S की, और ये देखते हैं कि दोनों बैलेंस है या नहीं है। अगर है तो वो हमारी बैलेंस इक्वेशन है। बेसिकली जो मेथड मैं आपको बता रहा हूँ इक्वेशन को बैलेंस करने का, वो हमारा मेथड कहलाता है हिट एंड ट्रायल मेथड। तो इसमें हम अपनी मर्जी से कोई भी इंटीजर या कोई भी होल नंबर यूज़ कर सकते हैं इक्वेशन को बैलेंस करने के लिए। चलिए अब एग्जांपल देखते हैं कि कैसे एक इक्वेशन को बैलेंस करते हैं। एग्जांपल नंबर वन दिया है यहाँ पे, write the balance chemical equation of the following. यहाँ पर वर्ड इक्वेशन दी है, steam is passed over heated iron to form magnetic oxide of iron and hydrogen. इसको हमें बैलेंस बनाना है। तो स्टेप नंबर वन, वर्ड इक्वेशन लिखेंगे, iron plus steam arrow magnetic oxide of iron plus hydrogen. Number second step में हम केमिकल इक्वेशन लिखेंगे, यानी कि फॉर्मूले लिखेंगे। आयरन को रिप्रेजेंट करते हैं एफ यू से, स्टीम भी वाटर ही होता है जनरली, भाप, और मैग्नेटिक ऑक्साइड ऑफ आयरन का फॉर्मूला यहाँ पर भी दिया है और आपको लर्न भी करना है। F E three O four होता है मैग्नेटिक ऑक्साइड ऑफ आयरन।
हाइड्रोजन तो सभी जानते हैं। तो हमने यहाँ पर अब लिख दिया, अब हमने इनको बॉक्सेस में बंद कर दिया। अब हमने यहाँ पर लिस्ट बनाएंगे एक। तो हमने यहाँ पर लिस्ट बनाई, एलिमेंट आयरन है, हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है और number of atoms on L H S और आर एच एस दोनों तरफ। तो हम देखेंगे एल एच एस में आयरन एक है और आर एच एस में आयरन तीन है, तो हमने यहाँ पर लिख दिया, यहाँ पर हमने एक लिखा और यहाँ पर तीन लिख दिया। उसके बाद हम हाइड्रोजन देखेंगे, हाइड्रोजन इधर भी दो हैं, इधर भी दो हैं, आप देख सकते हैं। तो हमने यहाँ दो दो मेंशन कर दिया। बात करते हैं ऑक्सीजन की, तो ऑक्सीजन आपके यहाँ रिएक्टेंट में एक है और प्रोडक्ट में चार हैं, तो हमने यहाँ पर मेंशन किया हुआ है, आप देख सकते हैं। तो ये जाहिर सी बात है, ये एक अनबैलेंस इक्वेशन है। तो हम क्या करेंगे, चार ऑक्सीजन आर एच एस में है और एक ऑक्सीजन एल एच एस में है, तो हम क्या करेंगे, ऑन द एल एच एस जो एच टू ओ का मॉलिक्यूल है उसको हम चार से मल्टीप्लाई कर देंगे, सिंपली ऐसे देख सकते हैं, ये चार यहाँ पर लिखा हुआ है। एल एच एस साइड में हम चार से मल्टीप्लाई कर देंगे तो फिर हम उसको बैलेंस करेंगे। अब हाँ, अगर हम जब हम इसको टैबुलेशन बनाकर देखेंगे तो सारी चीज़ें बैलेंस हो गई, लेकिन यहाँ पर अब आयरन अनबैलेंस हो गई, इधर आयरन एक है, इधर आपके आयरन तीन है। तो हम क्या करेंगे, आयरन के एटम्स को इक्वल करने के लिए आर एच एस फिर तीन से मल्टीप्लाई करेंगे आयरन को। तो अब देख सकते हैं हमारी इक्वेशन। अब हम दोबारा से फिर इसको करेक्टनेस को चेक करेंगे। आयरन तीन है दोनों तरफ, हाइड्रोजन आठ है दोनों तरफ और ऑक्सीजन भी चार चार हैं दोनों तरफ। तो हम कह सकते हैं कि बेटा ये जो इक्वेशन आई हमारी वो आपकी ये क्या है, बैलेंस chemical equation का एग्जाम्पल है। ठीक है, ओके, आगे देखते हैं। ये इक्वेशन मैं आप लोगों के लिए छोड़ता हूँ, इसको आप लोग अपने बिहाफ पे कीजिएगा। थ्योरी दी हुई है सारी, इसको आप अच्छे से एक बार देखें और देखने के बाद इसको खुद भी ट्राई करें और उसको मेंशन करें। उसके बाद मैं आप लोगों को एक और एग्जांपल बता देता हूँ, वह है आपका number three, nitrogen and hydrogen combine to form ammonia, write the balance chemical equation. तो सबसे पहले स्टेप में हम वर्ड इक्वेशन लिखेंगे, nitrogen plus hydrogen arrow ammonia. Second equation में हम इक्वेशन लिखेंगे, नाइट्रोजन के फॉर्मूले और सिंबल्स लिखेंगे और फिर इसको बैलेंस करना शुरू करेंगे। तो हम बेसिकली यहाँ पर अब कोई टेबुलेशन नहीं बनाएंगे, ऐसे ही देख लेंगे। There are two nitrogen on the L H S and two nitrogen on the R H S, बिल्कुल ठीक है। और हाइड्रोजन की बात करें तो दो हाइड्रोजन आर एच एस में है, एल एच एस में है और टू थ्री जा सिक्स, ये छः हाइड्रोजन आपके आर एच एस में है। तो इसका मतलब हाइड्रोजन ही यहाँ पर अनबैलेंस है। तो इनको बैलेंस करने के लिए हम क्या करेंगे, हम तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे हाइड्रोजन को एल एच एस, जिससे ये हमारे बैलेंस हो जाएंगे। फिर हम चेक करेंगे तो ये अब देख सकते हैं कि हमारी एक बैलेंस chemical equation है। तो हमने यहाँ पर इसको मेंशन कर दिया, ये बैलेंस chemical equation है। तो equations को बैलेंस करने का जो मेथड है हीट एंड ट्रायल मेथड, बहुत ही आसान मेथड है। इसको, इसकी हेल्प से आप किसी भी इक्वेशन को बैलेंस कर सकते हैं। एग्जाम्पल नंबर फोर ये मैं आपके लिए छोड़ता हूँ। एग्जाम्पल नंबर टू और एग्जाम्पल नंबर फोर आप लोग वीडियो से देखकर सीख लें, खुद करने की कोशिश करें। और आज बस हम इतना ही देखेंगे। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा होगा।
अगर आपको पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दें और दूसरी फर्दर वीडियोज़ के लिए। और फ्यूचर में जितने भी टेंथ क्लास की मैं वीडियो अपलोड करूँगा यूट्यूब पे, उनके नोटिफिकेशन देखने के लिए, ताकि आप जल्दी से जल्दी उन वीडियोज़ को देख सकें। So now today this is your host and dost and your chemistry teacher Arshad Inam signing off. Have a nice day and take care. Thank you all.